ऑल राइट दोस्तों, आप लोगों के हाई डिमांड के चलते मुझे Narzo 70 turbo मंगाना ही पड़ गया। एंड मुझे अमेजोन का 2000 कूपन लगाने के बाद ये फोन 15000 में मिल गया। तो इसीलिए ये फोन 15000 के Z9X और Narzo 70 के कंपैरिजन में कहाँ एग्जिस्ट कर रहा है वो तो आपको इस वीडियो में पता चलेगा ही। बाकी जो 50000 के फोन में नहीं मिलता, मतलब इसका 90 FPS का गेमिंग, वो काफी हाइप क्रिएट किया है। तो इसका रियलिटी जानने के साथ साथ आपको कैमरे एंड हीटिंग का भी रियलिटी जानना बहुत जरूरी है। बट उससे पहले नमस्कार दोस्तों, स्वागत है। बॉक्स में 45 वाट का charger, type C cable, pen and paper के साथ में एक फ्लेक्सिबल केस है। बाकी ये है फोन जिसका लुक काफी डिफरेंट सा है, डुअल टोन डिजाइन है, यंग जनरेशन को पसंद आएगा। बाकी side frame and back panel plastic का है, स्मूथ फील के साथ में, इसीलिए फिंगर इंप्रेशंस नहीं आते। वैसे इसका कैमरा थोड़ा यूनिक है, डुअल बम्प के साथ में। ओवरऑल लुक वाइज ठीक लगा मुझे ये फोन। यार वैसे साइड में देखे तो पावर बटन, वॉल्यूम की, ऊपर की तरफ secondary mic, secondary speaker and aux jack है। लेफ्ट में कोई सेटअप नहीं। नीचे की ओर primary speaker, charging port, primary mic and SIM tray है हाइब्रिड स्लॉट के साथ में। एंड ऊपर की तरफ एक और स्पीकर है कॉलिंग वाला। वैसे इसमें डुअल स्पीकर है मीडिया आउटपुट के लिए,
मैं पल दो पल का शायर हूँ।
जो कि आपको निराश नहीं करेगा लाउडनेस एंड क्लैरिटी के टर्म में। बाकी वहीं फोन का वेट काफी कम है, फोन स्लिम है, तो अच्छा फील तो मिलता है इन हैंड, बट वही है ना कि भाई डिस्प्ले बड़ा है तो इसीलिए वन हैंड से यूज करना थोड़ा अनकंफर्टेबल है। बट हाँ, 15,000 के अकॉर्डिंग इसका डिस्प्ले फुली कंफर्टेबल है। काफी थिन पंचहोल एंड बेजल की थिकनेस है, full H D plus OLED display है। यूट्यूब पर 2160p with HDR supported है, मैक्स रिजोल्यूशन पर जिटर भी नहीं मिला। एंड वहीं ऑफलाइन वीडियोस भी 4K तक आराम से चल जाती हैं। बाकी फोन में ब्राइटनेस काम वाला 600 निट्स का है एंड नाम वाला 2000 निट्स का। वैसे इस काम वाले निट्स में भी धूप में सफिशिएंट ब्राइटनेस मिलती है। एंड वहीं डिस्प्ले के कलर्स काफी पंची हैं, काफी अच्छे हैं डिफॉल्ट सेटिंग विविड पर। बट अगर हम लोग सेटिंग से कलर मोड नेचुरल पे कर दें तो यूआई का व्हाइट पिक्सल येलो तो दिखेगा ही, साथ में कंटेंट भी डल हो जाएगा। तो it's better to use vivid always. खैर बाकी फोन में 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है जो कि नियरली हर जगह सपोर्टेड है सिवाय यूट्यूब को छोड़कर, उसमें 60 हर्ट्ज मिलता है सिर्फ। बट हाँ, जो भी हो, अगर 10 अच्छाइयाँ किसी में है एंड सिर्फ एक कमी है तो इस एक कमी को भूल जाना चाहिए। ओवरऑल बोलें तो 15,000 के अकॉर्डिंग इस फोन का डिस्प्ले मोस्ट वैल्यूएबल है। बट कैमरे का क्या सीन है, देखिए स्पेक्स तो काफी अच्छे हैं इस फोन के कैमरे के। 4K 30 FPS supported है एंड इस 70 टर्बो के 4K recording के कलर्स भी इम्प्रूव्ड हैं। पिछले वीडियो में आपने देखा होगा Narzo 70 4K recording में कलर को कुछ ज्यादा ही बूस्ट कर रहा था, बट इस Narzo 70 turbo में ऐसा कुछ नहीं है, सही है सब कुछ। यार वैसे फोटोज की कलर्स भी अच्छे लगे फ्रंट एंड रियर दोनों से। वैसे देखें तो नेचुरल से थोड़ा एक्स्ट्रा कलर तो देता है फोन, बट हाँ इतना ही देता है कि कलर्स अट्रैक्टिव लगे देखने में, ना कि बूस्टेड।
ओवरऑल सेंस में कलर साइंस अच्छा लगता है। एंड वैसे कलर साइंस के साथ फोटोज की डिटेलिंग्स को भी आप देख सकते हैं, काफी अच्छे मिल जाते हैं प्राइस पॉइंट पर। एंड वहीं वीडियोग्राफी में आई थिंक कलर्स और अच्छे मिलते हैं, क्योंकि फोटोग्राफी के कंपैरिजन में वीडियोग्राफी का कलर थोड़ा लेस अट्रैक्टिव है, मतलब क्लोज टू काफी नेचुरल सा है। बट हाँ ये है कि लो लाइट की वीडियोस इतनी अच्छी नहीं है, काफी ग्रेन्स देखने को मिलता है एंड कलर्स के भी होश उड़ जाते हैं। बट हाँ ये है कि लो लाइट में कोई दिक्कत नहीं है, नॉर्मली अच्छे फोटोज मिलते हैं, लेस लाइट में भी ठीक ठाक कलर कैच करता है फोन। एंड सेम किस्सा आर्टिफिशियल लाइटनिंग में भी है। एंड वही नाइट मोड इफेक्टिव है, ब्राइट पिक्चर्स देता है, साथ में ऑप्टिमाइजेशन भी बढ़िया कर लेता है। खैर वैसे मैंने डायनेमिक रेंज भी चेक किया तो प्राइस पॉइंट पर ठीक है, ब्राइट लाइट को ऑप्टिमाइज करके डार्क एंड ब्राइट दोनों में डिटेल्स ठीक ठाक देने की कोशिश करता है फोन। पर एक दिक्कत है, वो ये कि तीन चार फोटो में से सिर्फ एक फोटोज में ऑप्टिमाइजेशन होता है एंड ये चीज मुझे हर जगह देखने को मिला, तो इस चीज को अपडेट देकर रियलमी को सही करना चाहिए। बाकी वीडियोग्राफी में एज you know की फोटोग्राफी जैसा ऑप्टिमाइजेशन नहीं मिलता, तो इसीलिए डार्क एंड ब्राइट दोनों जगह क्लियर डिटेल्स नहीं मिलती। एंड बाकी इस वीडियो से आप एक्सपोजर बैलेंस कैसा है फोन का वो अंदाजा लगा सकते हैं जब मैं ब्राइट से डार्क में मूव कर रहा हूँ तो। मतलब मोटा मोटा मैं बोलूँ जैसा भी है ठीक है, बट हाँ इस फोन का 50 मेगापिक्सल नाम भर का है, क्योंकि भाई इफेक्टिव ही नहीं है। 12 मेगापिक्सल एंड 50 मेगापिक्सल से डिटेलिंग्स हूबहू सेम देखने को मिलती हैं। ये सब काम ब्रांड्स का अच्छा नहीं लगता। अरे नहीं देना है तो मत दीजिए भाई, 50 मेगापिक्सल कौन मांगा है, बोल कर भी नहीं दे रहे हैं, इट्स बैड. एंड वहीं इसका ऑटो फोकस भी अप टू द मार्क नहीं है, उम्मीद से स्लो है थोड़ा। खैर वहीं स्टेबलाइजेशन की बात करें तो उसके लिए ई I S mode दिया गया है जो कि इफेक्टिव रिजल्ट्स निकाल कर देता है। वहीं स्लोमो वीडियोस भी हैं फोन में, 240 एफ पी एस तक रिकॉर्ड हो सकती हैं, इट्स गुड. बाकी जो रिजल्ट्स मिले वो काफी अच्छे हैं।
ओके, तो ये डुअल रिकॉर्डिंग मोड का सैंपल है। जो कलर साइंस है वो नॉर्मल वीडियोग्राफी वाला ही है। बाकी वाइल रिकॉर्डिंग आप ना वीडियो को पॉज कर सकते हैं ना ही कैमरे को स्विच कर सकते हैं। बाकी तीन तरह के लेआउट्स इसमें दिए गए हैं। एंड रही बात MIC की क्वालिटी की, नॉइजी एरिया में हाईवे के पास भी आपको अंदाजा लग रहा होगा।
एंड वैसे ये सारे कुछ और भी कैमरे मोड्स हैं, लॉन्ग एक्सपोजर मोड भी मिलता है जिसके मदद से आप ऐसी कुछ पिक्चर्स निकाल सकते हैं। तो भाई ओवरऑल कैमरे का बोलूँ तो ठीक है भाई, क्योंकि 4K का कलर साइंस इम्प्रूव्ड है, कलर साइंस भी नॉर्मल फोटोज में भी काफ़ी अच्छी हैं एंड अदर चीज़ें भी अच्छी हैं। 15,000 के रेट में टॉप रेटेड है। बट हाँ अगर आप इसके मैक्सिमम वेरिएंट वाले पे जाते हैं तो उस प्राइस में आपको 50 मेगापिक्सल डायनेमिक रेंज वाला दिक्कत मायने रखेगा, तो सोच समझ कर डिसीजन लीजिएगा। बट हाँ अगर इस फोन के कैमरे सेक्शन को छोड़ दें तो क्या इसका परफॉर्मेंस बड़ा डिफरेंस क्रिएट कराता है, उसी को जानने के लिए पहले मैंने एंटर टू स्कोर चेक किया, फिर रीड एंड राइट चेक किया, तो जो भी रिजल्ट्स मिले वो दोस्तों iQOO Z nine X Narzo 70 से बेटर मिले। बट रियलिटी में क्या ये फोन फास्ट है, उसी को जानने के लिए स्पीड टेस्ट किया मैं, लाइक ऐप ओपनिंग किया दो दो तीन तीन बार, वहीं कॉपिंग वाला भी टेस्ट किया, इंस्टॉलिंग टेस्ट किया, तो काफी इंप्रेसिव रिजल्ट्स मिले। मतलब यार एक जीबी का फाइल बस सात सेकंड लिया इंस्टॉल होने में। एंड वहीं इस फोन का बीजीएमआई चार से पांच सेकंड जल्दी खुलता है in comparison to Z nine X and Narzo सत्तर। एंड मैंने एक बार नहीं बार बार चेक किया तो सेम रिजल्ट्स मिले। तो स्पीड वाइज ये फोन काफी सही है, यूआई रिस्पॉन्स वगैरह भी काफी फास्ट है। एंड जब मैं छह ऐप्स को छह जीबी वर्चुअल रैम पर बैकग्राउंड में हैंडल कराया तो इजीली एंड स्मूथली ये फोन हैंडल कर लेता है। बट जब मैं छह ऐप से सात ऐप कर दिया तो थोड़ा सा उस टाइम स्लोनेस देखने को मिलने लगता है। बट हाँ, जब मैंने एक डिफरेंट टेस्ट ट्राई किया, मतलब कि बैकग्राउंड में दस मिनट तक चार पांच ऐप को ओपन करके छोड़ा एंड दस मिनट बाद चेक किया तो सारे ऐप अभी जिंदा थे, मतलब डिस्ट्रॉय नहीं हुए थे। गुड। खैर वैसे ये जानना जरूरी है कि इस फोन का डायमेंसिटी 7300 कैसा रिस्पॉन्स दिलाता है बीजीएमआई 90 FPS and heating में। पहले हीटिंग को जानने के लिए मैंने थ्रॉटल टेस्ट किया तो रिजल्ट के अकॉर्डिंग आप देखें तो जिप्स बेटर है, बट हाँ थ्रॉटल ज्यादा परसेंट हो गया। इसका मतलब फोन जब ज्यादा हीट होगा तो ज्यादा परफॉर्मेंस ड्रॉप करेगा। बट क्या सच में ऐसा है, वो जानने के लिए पहले मैं छत पर गया धूप में। वैसे दोस्तों आप लोगों के लिए ये सारे टेस्टिंग मैं एक्स्ट्रा ऐड करता हूँ वीडियो में, जिससे आपको और क्लैरिटी मिल पाए। तो इसलिए अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वैसे मैं देखता हूँ बहुत से लोग उत्सुक रहते हैं कि मेरे पास ये फोन आया कि नहीं आया, कौन सा फोन मैं रिव्यू करने वाला हूँ। तो ये सब जानने के लिए आप मुझसे दोस्तों एक्स या Instagram पर भी जुड़ सकते हैं, क्योंकि वहां मैं अपडेट्स दे देता हूँ।
ओके, तो गूगल बाबा 35, वहीं थर्मामीटर बाबा 36 डिग्री सेल्सियस दिखा रहे हैं टेम्परेचर। एंड दोपहर के दो बज रहे हैं, गर्मी काफ़ी है भाई भरपूर, ह्यूमिडिटी भी 43 डिग्री सेल्सियस है।
तो भाई ऐसे सिनेरियो में भी ऐसे रिजल्ट्स मिले जो कि इम्प्रेसिव है भाई, क्योंकि 20 मिनट के बाद भी टेम्परेचर 45 डिग्री भी नहीं टच हुआ। फ्रंट पर तो डायरेक्ट सनलाइट भी आ रही थी फिर भी। एंड वहीं 20 मिनट के इंस्टेंट रिकॉर्डिंग के बाद भी फोन एकदम स्मूथ रिस्पॉन्स दे रहा था, बस हल्का सा एक दो सेकंड स्लो फील हुआ, उसके बाद नॉर्मल बिहेव करने लगा। एंड वहीं दोस्तों मैक्स हीट के रिकॉर्डिंग पर जिटर भी देखने को नहीं मिला वीडियो में, तो it means max temperature पर भी ये फोन अपना परफॉर्मेंस ड्रॉप नहीं किया। एंड इवन मैंने सेम रिकॉर्डिंग टेस्ट को इंडोर में भी किया तो जो रिजल्ट्स मिले यहाँ पर भी सेटिस्फाइंग है। एंड जब मैंने 60 मिनट बीजीएमआई खेला एंड पहले 20 मिनट तो 60 एफपीएस पर खेला एंड अगले 20 मिनट 90 एफपीएस पर, फिर भी दोनों एफपीएस पर हीटिंग सेम था। एंड मैक्स हीट पर परफॉर्मेंस ड्रॉप जैसी दिक्कत भी मुझे देखने को नहीं मिली। तो it means इस नार्जो 70 टर्बो का हीटिंग मैनेजमेंट काफी बढ़िया है। एंड इवन दोस्तों नार्जो 70 से भी बढ़िया है, शायद इसके लार्जर वेपर चैम्बर के चलते हो, बट जिस चीज का ब्रांड ज्यादा प्रचार कर रही है उसमें नहीं अच्छा है बस, मतलब कि 90 एफपीएस के बीजीएमआई में। पहली बात तो इसका 90 एफपीएस क्लासिक में नॉर्मल एंड जीटी मोड दोनों में सपोर्ट ही नहीं करता, 60 से 70 एफपीएस मिलता है बस, मोस्टली टाइम तो अंडर 60 एफपीएस ही रहता है। एंड वैसे टीडीएम में 90 एफपीएस सपोर्ट तो करता है जीटी मोड पे, बट इसमें काफी फ्रेम रुकने वाली या कहें ड्रॉप वाली इशू देखने को मिलती है। बट हाँ, अगर आप सेटिंग्स को 60 एफपीएस पर करेंगे तो इसमें अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा, एकदम नार्जो 70 का जैसा रिस्पॉन्स था ना वैसा ही, मतलब कि 20-30 मिनट के प्लेइंग में एक दो बार फ्रेम स्टक मिलेगा, नहीं तो नॉर्मली हर जगह अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। तो भाई ओवरऑल परफॉर्मेंस की बोलें तो स्पीड एंड हीटिंग में ये फोन अच्छा है एंड काफी बढ़िया है in comparison to Narzo 70 and iQOO Z nine X. And बाकी इसका बीजीएमआई एक्सपीरियंस नार्जो 70 जैसा ही है 60 एफपीएस वाला, एंड 90 एफपीएस नाम भर का है। ये भी एक टाइप ऑफ मार्केटिंग स्टंट ही है रियलमी का। पचास हजार के फोन में नाइन्टी एफ पी एस नहीं मिलता और ये लोग पंद्रह हजार में दे रहे हैं।
कुछ भी।
खैर वैसे मैंने सेंसर्स भी फ़ोन के चेक किए, जायरोस्कोप काफ़ी क्विक है विथ जीरो लेटेंसी एंड वहीं एम्बिएंट सेंसर के साथ साथ मैंने इस फ़ोन के फिंगरप्रिंट एंड फेस अनलॉक को भी चेक किया तो प्रॉपर एंड फास्ट मिला। बाकी एट लास्ट इस फ़ोन के सॉफ्टवेयर की ओर देखें तो स्मूथ रिस्पॉन्स ही था, एनिमेशन वगैरह ऐप ओपनिंग क्लोजिंग के अच्छे हैं, स्मूथ हैं। बाकी एंड्रॉइड 14 है फ़ोन में, अप टू एंड्रॉइड 16 तक अपडेट मिलेगा जो कि अच्छी बात है। बट फ़ोन में काफ़ी सारे ब्लोटवेयर्स एंड ऐड देखने को मिलते हैं जो कि अच्छी बात नहीं है, बट फिर भी आप अपने ओर से एड्स को कम कर सकते हैं। इस ऐप मार्केट एप्लीकेशन का नोटिफिकेशन बंद कर दीजिए, हॉट गेम्स को सेटिंग में जाके डिसेबल कर दीजिए एंड इवन रिकमेंडेशन को ऑफ कर दीजिए, तो आपको थोड़ा कम दिखने लगेगा जुआ तीन पत्ती वगैरह। खैर वैसे फीचर्स की ओर देखें तो स्प्लिट व्यू का ऑप्शन है, इंटरनेट स्पीड मीटर मिलता है, ऐप लॉक का ऑप्शन है, एज लाइटनिंग के भी ऑप्शंस हैं, बाकी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी है जिसमें आपको कैनवस वाला ऑप्शन दिया गया है जिसकी मदद से आप अपने फोटोज का ऐसा कुछ कैनवस बना सकते हैं। एंड वहीं बाकी इसमें एआई फीचर्स भी इंक्लूडेड हैं, लाइक फोटो का कटआउट आप इंस्टेंट निकाल सकते हैं एंड एआई स्मार्ट लूप है फोन में जिसकी मदद से इंस्टेंट आप किसी भी चीज को किसी प्लेटफॉर्म पर शेयर वगैरह कर सकते हैं। एंड बाकी फोन में गेम मोड भी है, वॉइस चेंजर है, ब्लॉक नोटिफिकेशन वगैरह के ऑप्शन के साथ में जीटी मोड भी मिलता है। एंड बाकी ये कुछ अदर स्पेक्स हैं एंड ये भी अप टू द मार्क हैं इस बजट में। ओवरऑल बोले तो सॉफ्टवेयर भी काफी फीचर से लैस्ड है। एंड वहीं मैंने बैटरी बैकअप भी चेक किया, डेढ़ दिन में मैंने सात घंटे से ज्यादा कुछ ऐसे ऐसे यूजेस किए तो उसके बाद भी दोस्तों चार परसेंट की बैटरी बची हुई थी। तो ओवरऑल अच्छा बैकअप मिला, बट हाँ अनस्टेबल 5G network पर आपको 30-35 मिनट का अंतर मिल सकता है। खैर बाकी मैंने चार्जिंग स्पीड भी चेक किया तो वो भी ठीक है। तो भाई ओवरऑल सब कुछ यही था फोन का। एंड ओवरऑल रिजल्ट को देखते हुए अगर मैं इस फोन के बारे में एक सेंटेंस में बोलूं तो ये दोस्तों इम्प्रूव्ड वर्जन है नार्जो 70 का। इसका परफॉर्मेंस, स्पीड, हीटिंग नार्जो 70 से बेटर है एंड इवन कैमरे में 4K recording में सैचुरेशन वाली दिक्कत को भी ठीक किया गया है। तो इसीलिए अगर नार्जो 70 एंड 70 टर्बो दोनों 15,000 में मिले तो आप नार्जो 70 टर्बो पर जाइए, बट अगर इसके कंपैरिजन में नार्जो 70 2000 सस्ते में मिल रहा है तो उसी पर जाइए, क्योंकि 2000 लायक इंप्रूवमेंट नहीं किया गया इसमें। एंड बाकी अगर आपका इस दशहरा दीपावली सेल में बजट 15,000 है तो आपकी निगाहें 20,000 के फोन पर होनी चाहिए, like Poco X six and iQOO Z nine. ये बेस्ट डील वाली वीडियो आप देख सकते हैं बेटर क्लियरिटी के लिए। तो भाई होप अब आपको क्लियरिटी मिली होगी। इफ यस देन चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड कोई डाउट्स हो तो बेहिचक कमेंट। मिलते हैं अगली वीडियो में, ख्याल रखिए, जय हिंद।